नमस्कार, मेरा नाम है संदीप कुमार शुक्ला। आप देख रहे हैं wifistudy live YouTube channel. SSC CGL 2023 notification आ चुका है। इसका एग्जाम जुलाई में होने वाला है। लेकिन आप में से बहुत ऐसे एस्पिरेंट्स होंगे, बहुत ऐसे छात्र होंगे जो नई तरीके से तैयारी शुरू कर रहे हैं या स्टार्टिंग कर रहे हैं। उन्हें डाउट्स होते हैं नोटिफिकेशन में कि सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, टीयर वन क्या होता है, टीयर टू क्या होता है, माइनस मार्किंग कितनी होती है, ढेर सारे क्वेश्चंस होते हैं। नोटिफिकेशन को लेकर के करीब 20 से 25 जो प्लान्स होते हैं, जो क्वेश्चंस होते हैं, उस पर हमने वीडियो बनाने का प्लान किया है। और उसमें से सबसे जो कॉमन सवाल होता है आप लोगों का वो ये होता है कि सर SSC CGL में जो टीयर वन होता है, जो पहला स्टेज होता है जिसको पास करना होता है, उस टीयर वन का पहले स्टेज का सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, वो हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मेरा नाम है संदीप कुमार शुक्ला। इस चैनल में मैं चार क्लासेस लेता हूं, दोपहर को बारह बजे, शाम को साढ़े सात बजे, रात को दस बजे और रात को बारह बजे। चार क्लासेस होती है। मेरी चारों क्लास जीके की देख सकते हैं, जनरल नॉलेज की मेरी क्लासेस होती है। आप देख सकते हैं यहां पर कि जो पैटर्न है यहां पर दिया हुआ है टीयर वन का, ये SSC CGL Tier 1 का पैटर्न है, जिसमें आपका पॉइंट ए में लिखा हुआ है general intelligence and reasoning, point B में लिखा है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में GK plus science plus current affairs count होता है। तीसरे पॉइंट पे लिखा है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और चौथे पॉइंट डी पॉइंट पे लिखा है इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। ये चार चीजें आती है। बेसिकली अगर जनरल कैटेगराइज करेंगे तो जीके आता है, जीके में GK, science, current affairs, computer होता है, मैथ्स होती है, रीजनिंग होता है और इंग्लिश होता है। जो पहले पॉइंट पे लिखा है जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग, रीजनिंग जो है इसके 25 क्वेश्चंस पूछेगा, एक क्वेश्चन जो है वो दो मार्क्स का होगा, मतलब 50 नंबर का रीजनिंग होती है। दूसरा आता है आपका जनरल अवेयरनेस, यहां से भी 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है, मतलब 50 नंबर का जनरल अवेयरनेस आता है। तीसरा है मैथ्स क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। मैथ्स को क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कहा जाता है, बट जनरल भाषा में हम लोग उसको मैथ्स बोलते हैं। तो मैथ्स के 25 क्वेश्चन पूछेगा, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, मतलब 50 नंबर का। उसके बाद में जो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, इंग्लिश जो है वो 25 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, मतलब 50 नंबर का। तो अगर आप क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस के। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है, मतलब टोटल आपका 200 नंबर का पेपर होने वाला है, 200 मार्क्स का पेपर होने वाला है टीयर वन का SSC CGL का, जो अभी जुलाई में होगा। फॉर्म निकल चुके हैं, अगर आपने फॉर्म अभी तक नहीं भरा है तो फॉर्म भर दीजिएगा। साथ ही साथ इसके लिए समय कितना दिया जाता है, एक घंटे का समय, वन आवर का समय दिया जाता है, एक घंटे का समय दिया जाता है आपको ये हंड्रेड क्वेश्चन करने के लिए। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, कंप्यूटर से दिया जाता है, ऑफलाइन पेपर नहीं होता। और अगर आप फिजिकली कोई चैलेंज्ड पर्सन है, दिव्यांग हैं, तो फिर आपको एक घंटा बीस मिनट दिया जाएगा सॉल्व करने के लिए। अगर नॉर्मल आदमी है तो एक घंटा, या फिर आप दिव्यांग हैं तो आपको एक घंटा बीस मिनट दिया जाएगा। ये पूरा का पूरा टीयर वन का पैटर्न होता है। टीयर वन क्वालिफाइंग होता है, कट ऑफ लिस्ट आती है, अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो फिर आप टीयर टू में प्रवेश करते हैं। तो टीयर वन के बारे में जो आपका जानकारी दी है, मुझे उम्मीद है अगर समझ में आ गया होगा तो मजा आ गया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को दोस्तों के साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। मेरा नाम है संदीप कुमार शुक्ला, मैं चार क्लास इस चैनल पर जीके के लेता हूं, दोपहर को 12 बजे, शाम को साढ़े सात बजे, रात को 10 बजे और रात को 12 बजे। Bye bye, take care.